तो ये कहीं ना कहीं मुझे काफ़ी हद तक मेल लग रहा है। और इनका पेट आप देख पा रहे हो एकदम से। एंड हमारा जो ये पूरा प्लांट है हाइड्रिला का, ये जो आप देख रहे हो पूरा गाइस क्या हुआ होगा आप सोचिए। तो येस, बहुत लोगों ने मुझे बोला कि सिक्लिड्स रखते हो एंड then आपके प्लांट्स किस तरीके से ऐसे मतलब खा नहीं रहे। तो गाइस मैंने ऑब्जर्व किया कि मेरे नए सिक्लिड्स, मैं आपको बताता हूँ कौन, तो नए वाले सिक्लिड्स जिनको मैंने इंट्रोड्यूस किया था उन लोगों ने जो है मेरे प्लांट का ये हश्र किया है, पूरा खाकर पूरी तरीके से जो है उनका लीव्स निकाल दिया है और पूरा बीच में से ब्रेक किया, ऐसा लग रहा है कि सीजर से किसी ने काट दिया है। तो बहुत शॉकिंग था ये मेरे लिए, क्योंकि स्टार्टिंग से मैं जितने भी सिक्लिड्स रखते आ रहा हूँ किसी ने भी कुछ हार्म नहीं किया है। जब से मैंने नया फिश को इंट्रोड्यूस किया है सिक्लिड्स को, तब से ये लोगों ने देखिए मुझे लगता है कि कन्विक्ट ने किया है एक तो, एंड then इन लोगों ने नहीं किया, ये पहले से भी थे एंड इससे भी नहीं किया है। दूसरा बताता कन्विक्ट ने डेफिनेटली किया रहेगा। एंड हमारा फायर माउथ मैंने देखा है इन लोगों को, ये इस तरीके से काटते हैं एकदम सीजर जैसा, और पूरा देखिए इस तरीके से इस प्लांट की हश्र किया है इन लोगों ने। तो अभी कुछ कर नहीं सकते और it's fine, hydrilla है तो ये बंच ऊपर है और हाइड्रिला से यही एडवांटेज है कि ये फ्लोटिंग प्लांट में भी काउंट हो जाता है, तो यहाँ पे भी रहेगा तो मरेगा बिल्कुल नहीं, सड़ेगा बिल्कुल नहीं। तो यहाँ से भी रूट्स निकलना शुरू हो जाएंगे और इस प्लांट को ये लोग बिल्कुल बॉटम से तो नहीं खाने वाले, तो यहाँ से ग्रो होते रहेगा। तो आप लोग का क्या सजेशन है ज़रूर बताना। लेकिन इसके चलते मैं इस सेटअप को बिल्कुल नहीं चेंज करने वाला, इस सेटअप को मैं ऐसे ही रहने देने वाला हूँ, क्योंकि मेरे फिश जो है इतने बढ़िया ग्रो किए, कलर्स इनमें इतना बढ़िया आया है, मैं आपको क्या बताऊँ। अभी मैं आप लोग को सामने से दिखाने वाला हूँ। फायर माउथ को लाए हुए एक महीना भी नहीं हुआ है, लेकिन इतनी बढ़िया ग्रोथ हुई है, कलर्स इतने बढ़िया आए हैं, मैं आपको क्या बताऊं। एंड इवन हमारे कन्विक्ट सिक्लिड्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ग्रो कर रहे हैं। तो देखिए गाइस, तो सारे मेल्स है जहाँ तक मुझे पता चल रहा है, तो मुझे फीमेल की भी कलेक्शन करनी है। तो फीमेल के लिए मैंने ऑलरेडी बोला हुआ है कन्विक्ट सिक्लिड के लिए, तो मुझे लग रहा है अभी दोनों ही मेल है। जब मैं लेकर आया था तो इनके फिन एंड टेल में थोड़े बहुत इशूज़ थे। एंड साथ ही मैं इस सिक्लिड को देखिए तो शायद मालावी सिक्लिड है, क्योंकि ऐसे दो है मेरे पास, ये भी काफ़ी बढ़िया ग्रो कर रहा है यहाँ पे। एंड गाइस बहुत लोगों का ये भी सवाल रहता है कि आप सिक्लिड्स के साथ अलग छोटे फिश कैसे रख रहे हो, आपके फिश को खाते नहीं है। गाइस आप देखिए उन ज़ेबरा डेनियोस, वो फोर मंथ्स से इस टैंक में है और काफ़ी बड़े हो चुके हैं। एंड प्लस अभी नए फिश इंट्रोड्यूस करने के बाद भी उनको किसी ने कोई हर्ट नहीं किया, क्योंकि मैं कंटिन्यूसली ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो बिल्कुल कुछ नहीं होता है गाइस। I don't know, अगर आप छोटे टैंक में रखोगे तो शायद प्रॉब्लम हो सकता है, पर मेरा काफ़ी बड़ा टैंक है। एंड गाइस फायर माउथ में मेल एंड फीमेल मुझे पता करने में थोड़ा डिफिकल्टी हो रही है, तो अगर आपको पता चल रहा है तो प्लीज़ मुझे बताना कि इसमें से मेल फीमेल क्या है। पर कन्विक्ट सिक्लिड का तो सारे मेल्स है जहाँ तक मुझे लग रहा है, दो है I mean, दोनों के दोनों मेल्स है। साथ ही में अगर मैं ड्रिफ्टवुड की बात करूँ, जो मैंने लास्ट टाइम ही एक महीना हुआ है सेटअप को चेंज किया हुआ है, तो आप देख पा रहे हो ड्रिफ्टवुड में कोई फंगस नहीं आया, क्योंकि इसको इतना ज़्यादा ट्रीट किया है मैंने, इतने बढ़िया तरीके से ट्रीट किया है, तो बहुत ट्रीट करने के बाद अब जाकर ये ऐसा तैयार हुआ है कि बिल्कुल भी फंगस इसमें नहीं आया है। तो गाइस ये एक छोटा सा अपडेट था मेरे monster tank के ऊपर। एंड अभी फिश भर चुका है, अच्छा लग रहा है। तो चलिए दूसरे फिश दिखाता हूँ।
अभी मेरे पास है ये सारे फिश, जिसमें से तीन गौरमेस है जो हम लोग रिवर से पकड़े थे और बहुत लोगों को पता है और बहुत लोग पूछ भी रहे थे अपने गौरमेस को क्या क्या है। इसमें इवन एक ऑस्कर भी है, लेमन ऑस्कर जो छोटा है, इसलिए मैं उसको यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। सिर्फ एक ऑस्कर और बिल्कुल भी नहीं। एंड इसके अंदर कुछ ज़ेब्रा डैनियोज भी है, तो सारे हम लोग इसमें डालने वाले हैं। एंड एक सिल्वर गौरमे भी है, तो ये सुब्रजीत लेकर आया था, तो उसके पास टैंक नहीं था, उसने मुझे दे दिया, तो इसको भी हम इसमें डालने वाले हैं। अब मुझे वाकई में नहीं पता कि इन फिश को इंट्रोड्यूस करने के बाद मेरे टैंक में क्या होने वाला है, क्योंकि मुझे क्लोज लुक रखना पड़ेगा, क्योंकि बाकी सिकलिट्स तो पहले से हैं इसलिए प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नए वाले अभी ऑस्कर भी इसमें आने वाले, लेकिन ऑस्कर काफ़ी छोटा है गाइस, इसलिए मुझे टेंशन नहीं हो रहा है, बट स्टिल ना हमें देखना तो पड़ेगा ही। और अभी इसमें गौरमेस भी जा रहे हैं, लाइक चार गौरमेस जा रहे हैं इसमें, तो तीन तो ऑरेंज वाले हैं जो अभी तक बचे हुए हैं एंड एक सिल्वर जो मुझे सुब्रजीत ने दिया है। तो गाइस हो चुके हैं ट्वेंटी मिनट्स और अभी हम छोड़ देंगे हमारे ऑस्कर्स एंड हमारे गौरमीस को। तो let's see, तो देखते हैं। ये सारे फिश तो पहले से ही जो है एकदम से देखो कैसे एक्साइटेड है, लेकिन मुझे डर लग रहा है कहीं ये फाइट ना करे। सिल्वर गौरमी तो एकदम से निकल गई। एंड अभी ओके आप देखिए ऑस्कर को देखिए कितना छोटा है ऑस्कर, बाकी सभी निकल गया। वैसे मुझे इन दोनों में तो बिल्कुल डिफरेंस पता ही नहीं चल रहा है एकदम से। अगर आप देखोगे गाइस सब सेम लग रहा है। और अगर आप इस सिक्लिड को एंड गौरमी को देखोगे एक साथ, बाप रे गौरमी को देखो, मैंने अच्छा केयर किया यार, और साइज़ भी काफ़ी अच्छा बढ़ा हुआ है। और यहाँ पे ऑस्कर पता नहीं अकेला क्या कर रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ऑस्कर अकेला सर्वाइव कर पाएगा कि नहीं। अगर नहीं कर पाएगा तो मैं ऐसे निकाल दूंगा। गाइस आप लोग के सजेशन का बहुत ज़रूरत है। तो ये काफ़ी छोटा ऑस्कर है इसलिए मुझे थोड़ा डाउट हो रहा है। एंड ये लेमन ऑस्कर है एंड बाकी मैं ढूंढ लेता हूँ। वो पीछे देखो दूसरी वाली गौरमी, तो गौरमी इसका टेंशन नहीं है क्योंकि वो एकदम से एडजस्ट कर रहे हैं। एंड बाकी अगर मैं इस साइड से देखूँ तो ये कुछ ऐसा व्यू आ रहा है एंड आप देख पा रहे हो सारे फिश। तो मैं भी ना थोड़ी देर के बाद लाइट्स ऑफ कर देने वाला हूँ, क्योंकि अभी अभी हमने इंट्रोड्यूस किया, पहले से सिक्लिड्स थे, अभी नए फिश इंट्रोड्यूस किया तो डर लग रहा है मेरे को कहीं फाइट ना करें। साथ ही में इस टैंक में सारे के सारे एग्रेसिव फिश हैं जिनको टेरिटरी चाहिए रहता है, तो let's see, hoping for the best. और ब्लू वाला देखिए एकदम पीछे बैकग्राउंड में क्या कर रहा है वो अकेले अकेले, तो वो भी काफ़ी ब्यूटीफुल है। मुझे उसका एक और पेड़ लेके आना पड़ेगा। तो गाइज मैंने यहाँ पे कुछ ऑब्जर्व किया है, आप देखना यहाँ पे क्या एग्रेशन शुरू हो चुका है सबका। और ये देखो, देखा आपने? ओ डैम, मुझे यहाँ से इसको निकालना ही पड़ेगा फिर। ब्लू वाली को देखो, ब्लू वाली तो काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है, ऑस्कर को तो मैं निकाल दूंगा। एंड बाकी गौरव में एकदम सेट हो रहे हैं। फिर एक घंटे के बाद जैसे ही मैं आया तो मैंने देखा कि मेरे ऑस्कर एकदम ऊपर इसके नीचे छुपी हुई है, मतलब हाइड्रिला के ऐसे बंच के नीचे। तो कहीं ना कहीं ये पूरी तरीके से डर चुकी है, इसको यहाँ पे मैं नहीं रख सकता, तो इसको यहाँ से निकालना पड़ेगा I think, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा। ऑस्कर को तो हम रख सकते हैं, लेकिन अगर हम लोग एक साथ इंट्रोड्यूस करते तो शायद प्रॉब्लम नहीं होता। अब इसको बाद में किया ना, प्रॉब्लम इसलिए हो रहा है। तो गाइस बताना, मुझे यहाँ पे एक ऑस्कर तो रखना ही है, एक ही रखेंगे ना, मज़ा आ जाएगा, क्योंकि उसके साइज़ भी काफ़ी बड़े होते हैं एंड पूरा सिकलेट्स भी है। और अगर नहीं रखना तो it's fine, क्योंकि मुझे ये सिकलेट का टैंक ही बनाना था।
एंड मैंने ये फ़िश हमारे जो गौरमिस इसलिए इंट्रोड्यूस किया क्योंकि गाइस मुझे सब लोग बोल रहे थे कि आप गौरमिस को इंट्रोड्यूस करो इंट्रोड्यूस करो तो मैंने कर दिया। अगर अभी कुछ प्रॉब्लम होता है तो इनको मैं निकाल दूंगा स्ट्रेट अवे, क्योंकि ये मेरा टैंक कंप्लीटली फुल्ली सिकलेट्स के लिए ही मैंने बनाया था। एंड अभी मैं तीन शॉप्स विजिट करने वाला हूँ आज ही और सिकलेट्स के कलेक्शन लेकर आने वाला हूँ। होपफुली इसमें हम डालेंगे और डालने के बाद आप लोग को वीडियो आप लोग तक लेकर आऊँगा। साथ ही में मुझे ये समझने के लिए हेल्प कीजिए कि क्या मेरे कोई भी ज़ेब्रा प्रेग्नेंट है, क्योंकि गाइस मैं हमेशा देखता हूँ उनके पेट जो है पूरा फुल जाता है एंड then फिर कम हो जाता है। कहीं ना कहीं ये एग्स देते हैं या फिर तो पता नहीं सिकलेट्स के डर से वो एग्स देते भी होंगे तो सिकलेट्स खा लेते होंगे, समझ में नहीं आ रहा, तो बताना ज़रूर। और इस गौरमी को आप देखिए, इसका कलर देखिए। मुझे इतने सारे रिक्वेस्ट आए हुए हैं कि आप प्लीज़ उसी लोकेशन पर जाइए और गौरमिस पकड़िए। हमारा जो रिवर था एक्चुअली वो काफ़ी दूर है इसलिए मैं जा नहीं पा रहा, पर मुझे जाना है और सही में यार फिर से मुझे गौरमिस के हंट करना है क्योंकि जस्ट लव it. और ये फ़िश मरते भी नहीं है यार, क्या तो है, कब से मेरे पास है, एक महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। एंड गाइस ये वाला सिकलेट कैसा लगता है आप लोग को बताना, वाइट वाला, क्योंकि ये दिखने में ना बहुत अलग लगता है, मतलब एकदम जब लाइट पड़ता है ना इसके ऊपर इतना शाइन करता है। और ये कितने बड़े होंगे वो मुझे नहीं पता, I think ये भी शायद फोर फाइव सिक्स इंचेस के ही होंगे। तो ये वाले सिकलेट्स भी काफ़ी ब्यूटीफुल है और इसके भी कलेक्शन मैं काफ़ी ज़्यादा करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो गाइस ये था monster tank के बारे में जो मैंने अपडेट मुझे देना था आप लोग को, और मैंने फिश भी इंट्रोड्यूस कर दिया, आप लोगों ने देखा है।
और साथ ही मैं दो चीज़ का अपडेट आपको मैं दे देता हूँ। पहला ये पोला पैरट्स का, तो बहुत लोगों ने मुझे ये बोला कि थोड़ा क्लोजली दिखाओ ताकि हम आइडेंटिफाई कर पाए कि कौन से मेल एंड फीमेल्स है। तो गाइस जहाँ तक मुझे लग रहा है ये मेल है, क्या मैं करेक्ट हूँ? क्योंकि इसका फिन देखिए पीछे की ओर कितना लॉन्ग है, राइट। तो ये कहीं ना कहीं मुझे काफ़ी हद तक मेल लग रहा है एंड ये दोनों फीमेल्स हैं, ठीक है, जो इसके पीछे चेस करते रहते हैं। इनके फिन्स आप देख पा रहे हो एकदम शॉर्ट है, बट स्टिल मुझे नहीं पता, आप लोग बताना। तो ये फीमेल लग रही है और ये फीमेल लग रही है एंड ये कहाँ गया, ये मेल लग रहा है। तो ये क्या करेक्ट एजम्पशन है, ज़रूर बताना गाइस।
सेकेंडली बहुत लोगों ने मुझे गप्पीज दिखाने के लिए फिर से कहा है, तो गाइस मैं बार बार आप लोगों को दिखा ही रहा हूँ, तो आप अभी देख पा रहे हो और इनका पेट आप देख पा रहे हो एकदम से, I think अभी कितने दिन हुए आप पेट देखे ना, सबका पेट फूल रहा है। तो गाइस I think जब बच्चे देंगे तो मेरा ही प्रॉब्लम होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे इतने बच्चे होने वाले हैं। फीमेल्स आप देख पा रहे हो भरा हुआ है, राइट। यहाँ पे मैक्सिमम फीमेल्स है, लाइक बहुत ज़्यादा। मैं बोलूँगा कि एट्टी परसेंट अगर इसमें फीमेल्स है तो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही मेल्स है। तो गाइस देख लिया आप लोगों ने, एंड आप कलर्स भी देख पा रहे हो फीमेल्स के, काफ़ी वाइब्रेंट कलर है। तो इनको मैंने अभी अभी सुबह सुबह जो है वॉर्म्स खिलाया है। गाइस ठीक है, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा है। कुछ नए वीडियो लेकर जल्दी वापस आता हूँ, तब तक कुछ भी कमेंट रहेगा तो देकर रखिए मुझे, मैं उस पर वर्क करूँगा। Bye bye, take care.